यह जो मैच होने जा रहा है हमारा गाउं हारेगा और आरसे कुलम की जीत होगी कंभले दो अटमीं इसे अब अदे का कि कंभले का टबार जैनल के जुओnd इस एंथा जूत बोल्च कि जुदा कि हो जानल कि छूत प्रिया जानल नत्युद depre緊 आँ अब बोलो है अपने गाउं की टीम आप गई यार चिल्लेया के एक वज़े टीम आप गई हमेशा हमारे परिवार के वज़े से गाउं की टीम जीतती ही आई है क्या हमारे परिवार के बिना वो जीत नहीं सकते हैं चल फोन रख अभी हाँ बोल भाई बाई तमिल तलाइवा के नंबर से फोन नहीं आए था क्या नंबर तो नया था बाई कौन से नंबर से तुझे फोन आया था अब 8056136718 कोई बी दावे चोड़ी छाती वाला मर्द बचा है क्या तू है दोस्त में भाई मेरा है तो रहेंगे हम साथ साथी मेरा है तू है दोस्त मेरा आई मेरा है तो रहेंगे हम साथ साथी मेरा है तू है कि अधिक से लेकिजा आई वनारसी पान आठ बंडल भोला छे बंडल और कलकता सोला बंडल निला में शुरू कर दो तिन्ने दुरही प्यापारी लोग आएंगे तभी तो प्रतियों कीता होगी कीमत बड़ेगी और तभी चार पैसे मिलेंगे तू इतनी जल्दवाजी क्यों कर रहा है कि वहरही वह वह क्या है न आज मीरा चुटा भाइख कबड़ी खेल रहा है मैं मैं हमारी िस प्रोख वोपड़ी कीम के कोच मिस्टर भासकर जी का हम स्वागत करते हैं कबड़ी कंबड़ी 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 है रहूद कंबड़ी यह लड़का कौन है पुराना पोतारी है ना उनका पोता है हमारे भासकर जी कुछ जरूरी काम की वज़े से अब विदा ले रहे हैं लेकिन वो यहां आए इसलिए हम सब उनके शुक्र गुजार है असली प्लेयर का असली टच यही होता है समझ गया रहे तु बहुत बहुत के पात हरा यह ने अपहलाव लुजाद ही नाट यहां तु एैथ अन्यान की बहुता है लिए उस पर हांट उठा दिया जिसे पोतारी का पोता है इसे बॕक्रेए ने इंडिया के लिए खेला है या तामिल नाटू के लिए उखेला है इस गऊ के liksom मैं ने तब लाड़के ल यच्छ flora मत अजो कि अब देखते हूं कैसे बचचे जाता है कबडٍ कबडट्र कबडद कबड़्र कबड़ कब। कर दरिया। बार भार फिकन राइ, जुआ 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 मारी रीजद र talk प्रणक प्रोडिक वार दोसज दुन इच भार दून बार अजद परम moss गजह घजशशशच Hele तुम सब कबड़ी सीख कर खेल रहा हूं पर जो कबड़ी मेरे दादा जी खेल रहे था ना उस तरह के कबड़ी जो उनका छेला खेल रहा था वो भी नहीं खेल पाओगे तुम्हें पता है मेरे दादा जी कौन थे एक एक करके आओ सब को मैं हरा दूँगा जोर जोर मुझ में कितना आज मैं तिखा दूँगा एक एक करके आओ, सबको मैं हरा दूँगा, दोर दोर मुझ में कितना आज मैं दिखा दूँगा अधारी, सरकारी नौकरी के लिए लेकर आया है, अगली 24 तारी को तुम्हें मदरास जाना है, इंटर्व्यू के लिए तुम्हें पता है, यहां अरसल कुलंब के लोग हमसे कोई जीती नहीं सकता, उस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए, कन्या कुमारी के राजा रतनाम, मेमो दिल्ली, आइसी परभाकरान, ऐसे बड़े-बड़े प्लेयर को सेट कर रहे हैं यार, मैने भी बोल दिया, कि बाहर के लोगों को सेट नहीं करना है, जो गाउं के लोग है, वही खेलेगे भाई, अरे वो, उन लोगों को किसी को भी खेलने दो, उन लोगों को अपने हिसाब से खेलने दो, हम अपने हिसाब से खेलेंगे, पोतारी, अरसा कुल लातूर, हमारे मैच का फैजला कर दिया है, अगल करको मैं हरा दूंगा जोर जोर मुझे में है कितना आज मैं दिखा दूंगा मुझे जोर जोर मुझे में है कितना आज मैं दिखा दूंगा मुझे जोटकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा उससे जोटकराएगा जूर चूर हो जाएगा सिंदा रहने वाले मेरे दादा जी का पुतला बना कर गाव वाले पूजा कर रहे हैं उस इंसान की अगर बेज़दी करोगे तो क्या करूं मैं मेरे दादा जी के बारे में बुरा बोला इसलिए मैंने तुम्हें मारा दुबारा मेरे दादा जी या मेरे परिवार के बारे में किसी ने कुछ गलत बोला, तो काट डालूँगा ये है पोतारी का घर, सोच रहे होंगे इस घर में क्या फंक्शन चल रहा है आज पोतारी की शादी है, सत्तरवी शादी धूम-धाम से करने के बजाए, ज्यादा लोगों को ना बुलाकर एक छोटा सा फंक्शन कर रहे हैं ये है पोतारी का बड़ा बेटा, ताव मनी और ये है उनकी बड़ी बहू ये है पोतारी की बड़ी पोती, इसके लिए लड़का देख रहे हैं यह है पोता, आप सब जानते हैं यह कबड़ी प्लेयर है, यह है दूसरा बेटा सची मुट्टू, यह है दूसरी बहु, यह भी उसका पोता है जो पॉलिटेकनिक पढ़ रहा है, यह सबसे छोटा पोता टीयो पढ़ रहा है, यह है पोतारी की बेटी, दामाद और नाती, ए स पोतारी का पूरा परिवार इस पान की खेती बाड़ी पर ही निर्फर है, पोतारी की दो बीवियां है, दूसरी बीवी गुसर गई, उनका बेटा भी गुसर गे, यह उनकी बहु है, पती के गुसरने के बाद परिवार से अलग होकर यह अपने बेटे के साथ रहती है, यह है पोतारी की दूसरी बीवी का इकलौता वारिस चिन्न दुरहिए है रुख्जा बड़े पापा कौन है रहे तेरा बड़ा पापा किस मुझे तुस घर की देहलिज पर कदम रख रहा है हां मैं भी तो आपका ही खून हो ना आज के शुब दिन पर मैं आपसे आशिरवाद भी नहीं ले सकता क्या हम जब सर धड़ से अलग हो जाता है तो वो अलग ही रहता है दोबारा कभी चुड़ता देखा है क्या बड़े पापा जा यहां से चा भाई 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 चल चलते हैं यार एई रुक चाओ तुम लोग क्यों तुमने उनके घर के दर्वाजे पर खादम रखा मैंने तकलीफ उठागर तुमारी परवर इश्किये उनके सामने बेज़द होने के लिए क्या मुझे सिंदा रखकर मेरी चाती पर मूंग दल रहे हैं वो लोग वो हमारा परिवार या रिष्टेदार इन में से कुछ भी नहीं है तुम्हारे लिए मैं हूँ और मेरे लिए तुम हो और कोई नहीं वो हमेशा तुमारी बेज़दी करते रहते हैं फिर भी तुम बेशर्मों कीतारों उनके सामने खड़े हो जाते हो वहां चाहें मेरी कितनी भी बेज़दी हो मैं वहां जरूर जाओंगा मुझे अपने परिवार को एक करना है दोस्ती हमारी प्यारी हम तो है खिलाडी कबड़ी हम खेलते हम तो कबड़ी है खेलते हेलो कौन है मैं तमिल तलाइवा से भासकर बात कर रहा हूं बेटा अब सर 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 सॉरी सर नंबर नया है इसलिए पहचान ही पाया मैंने तुम्हारे फोन पर एक इमेल आइडी भीजिए ओके सर तुम्हें काम करना तुम अधार कार्ड और पाकी के डिटेल्स उसी पर सेंट कर देना ओके सर ऑके सर बात में बात करते हैं थैंक्यू सो मच सर थैंक्यू सर अरे यार कौन था फोन पर जो तो इतना मुस्कुरा मुझे भी आसा ही लगता है यार अब एक मिनुट है अब हलो पपा प्मिल तेलाइवा से फोन आपता है और अब अधा हूत कि अर्ट अच्या एक जमाना था पोतारी और हमारे मालिक साथ में कबड़ी खेला करते थे पोतारी बहुत अच्छा खेला रही है उसके बाद पोतारी का बेटा कनन कबड़ी खेला और उसके साथ हमारे मालिक का बेटा भी खेला कनन बहुत अच्छा प्लेयर था देखो क्या कमी है पुतारी परिवार के लिए ही बना है और पता है गाउं के लोग भी यही बोलते हैं पाँ दादा जी का है क्या हुआ है क्या हुआ यह क्या हुआ बुला ता जाके वाम अप करो यहां के खड़ा है तू क्या करूं क्या करूं हा तुझे प्रो कबड़ी में ले जाने कर लिए इतने Eldra अजते अज़े ब्ली मेरी दीड़ियो और उड़ा कैन्या आव तु ब्रऌशा मैं अचलिआ चाड़ को फोन लगाता हूं स्पीकृर मैं डालू स्पीकर में डाल यू बाई पाला यार कोविल से ब्रह्मया बात कर रहा हूं आपसे अपने पोते के लिए तमिल तलयवा टीम के लिए बोला था क्या हुआ उसका सिर्फ बोल बच्चन है आपका ससुर जी पहले तो ये कबद्डी वगेरे बूल जाए मैंने कबड़ी खेली, मेरा परिवार कबड़ी खेल रहा है ऐसा सिर्फ आप कहते हैं बाकि इस गाउ में ऐसा कौन कहता है आप यहां के प्रेसिडेंट है इस गाउ में सबसे बड़ा परिवार है लेकिन यहां हमारी क्या हिस्सत है जब इस गाव में किसी की शादी होती है, तो मंगल सुत्र उठा कर कौन देता है, पुत्तारी देता है, और सबसे पहले बही आशिरवाद भी देता है, मातम हो तब भी पुत्तारी ही जाता है, अभी मिनिस्टर ने क्या कहा ये पता है न, चलैया को सिलेक्ट करने वाले हैं व पोते को जो नहीं मिला वो, वो तारी के पोते को भी नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा. दुख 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 इक गाड़ी यहां से ऐइसे क्राउस हुई, और उस गाड़ी के हेड़ छेहरे पर होई और तुमारे चेहरा सूनी की तरह चमक रहा था, पर उसके बात जिब रेड़लाइट पड़ी Quindi तो वही चेहरा मणी की तरह जमक उठा और जैसे ग्रीन लाइट पड़ी तुम्हारा चेहरा तो नीलम की तरह जमकने लगा मुझे कहीं गिर्वी रखने वाले हो आपको अपने दिल में गिर्वी रख लिया तो मैं मौड रूगी अरे यार गाड़ी यह नहीं है सोकर उठने के बाद क्या हो रहा है बान के पत्थे बस में जा रहे है क्या या अन। तुझ से बात कर रहा हूं यह मतलब वही है पोच भसमें नहीं आया है कुछ नहीं आया है ao hi औरे सुनना भाई में आज कूच बनकर मेदान में उतर जाओं कोच बनकर अभे तुझे कबड़ी का कर बी आता है क्या साथ सालमें बहुत कबड़ी खेली है मैने तब तु साथ सालक अब तुū साथ सालका नहीं है हम मेरी रगों मेरे द्यादा जी का खून है सब कुछ अप हो जाए एसे कप्रों में कभी किसी ने कोचिंग की है क्या क्या यार ड्रायर के साथ तो कर सकते है न जी कोच है क्यों कोच साब दादा जी के खून का असर दिख रहा है न एक कोच आ गए है ए फ्राड फोन नंबर नहीं दोगी मा डालूंगी लेकिन कब अरे बेटे तुमने मेरी बात सुनी क्या या हुआ चाचा तुमारी दीदी की शादी में तीन एकड़ पांड की खेती और एक विंटल पांड के पत्ते दहेज में देने वाले है ये बात जानते हो गया मामा लगता है अमीर घर का लड़का मिल गया है इसलिए अपनी जमीन जैदात बेच कर शादी करने की सोच रहे होंगे लेकिन उनका कहना है कि देना है तो पंप सेठ के साथ दो भाई लेकिन मुझे लगता है अपनी पोती को दहेज नहीं बलकि घरवालों को रोड़ पर लाने वाले हैं तुम्हारे दादा जी पता नहीं उनके दिमाग में क्या क्या चलता रहता है इसका कितनी बार भी बोलो सुनने वाला नहीं है तो इधर क्यों आया है रिष्टदार होने के नाते दुश्मन के घर पर आ रहा है तुम्हारे अमारे बीट में कुछ नहीं असा बोल दिया था ना तो अरे रोख जाओ रोख जाओ कि पंप सेट के साथ एक एकड़ जमीन बेचते बागी जमीन के लिए पानी कहाँस अलाएंगे नई बोरिंग करानी है क्या यह मेरी जमीन के कागजात है इसे बेच कर दीदी की शादी करवाते हैं ना है तो हमें भीग देने आया क्या इधर देख हमारी सारी जमीन जाइदात बेज कर मेरे पिताजी मेरी बेटी की शादी करवाएंगे यह सुनाएं नहीं दिया क्या बड़ा बेशरम है चल जा क्या बात है पोते का जनम हुआ है पूरी रात अस्पताल में ही था अभी आकर ना आया जब मैं छोटा था तब मेरी एक लटकती होई छटी उंगली थी ना वैसे ही मेरे पोते की भी है क्यों रो रहा है मेरे बच्चे हाथ को क्या हो कुछ नहीं है पापा पविश्य में प्रॉब्लम ना हो इसलिए डॉक्टर ने छोटी हुंगली का ओपरेशन किया मैंने बोला था ना ऐसे ही रहने दू अरे मेरे बच्चे को कितना परेशान किया कियों से सुर्जी सारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा अच्छा था अच्छा था देखा जाते तू अपने घर में आदी जादाद के मालीको परिवार वालों के चक्कर में पड़े रहोगे ये सब कैसे चलेगा बताओ जादाद का बटवारा करके खुशी से जीने के बज़ा खेती बाड़ी आप हमारे घर आए खाना खाया अपनी बेटी से मिले आपको इतने में ही तसली रखनी चाहिए शराब वगेरा चाहिए तो मंगाओं वो क्या है ना ससुर्जी अमारे परिवार के बीच में मत पड़ इतनी रात को कैसे आना हुआ अरे कुछ नहीं भाई तंजिया डिश्टिक और पुतकोडी डिश्टिक का फाइनल है दो बार हार चुके हैं इस बार कैसे भी करके जीतना है हमें ये अपने कनईया अगर ये मैच खेलेंगे ना तो मैच हम पक्का जीत जाएंगे और कब भी ह क्या हुआ को जरा बुलाओ क्यों क्या बात है क्या हुआ पापा वो बेटा कबड़ी आसोसीएशन के लोग आये हैं एक जरूरी मैच है हमारे जिले की इज़त का सवाल है तुम वहां जरूर खेलना ठीक है पापा हाँ कि अजी सुनियों कबड़ी खेलने का कोई सही समय नहीं होता क्या अभी जाकर खेलेंगे मुझे अंदर से कुछ ठीक नहीं लग रहा है आप अभी मज्या ये कबड़ी इतना जरूरी है ए पापा ने जबान दी है ना अब क्या उनको मना कर दूँ आता हूँ तंजिया की टीम की तरफ से अभी जो मैदान में उत्रे हैं वो एक नाम चीन का बड़ी प्लेयर पोतारी जी के बेटे हैं अब दिल्चस्त खेल होने वाला है अब बहुत बढ़िया वावा तंजिया टीम ने अपनी पहली जीत का जंडा कार दिया है हारुनों ने और पॉइंट सासिक किये है तौद पर देक्विशा तौद पर देक्विशा पीछा को अजिया टीम ने अपनी चीत का पहला जंडा कार दिया है कब दिक कबड़ी कबड़ी कबड़ तदंजीं के हुए 5 ऐखे पुद्ट कोटी टीम के वेखनों देलीं । क्या होd क마 कि पतारी को हर बात का पता है, अगर दस वारिसों तो भी उसका अधा हिस्सा बनता है, लेकिन ऐसे में वो आपकी बात भला क्यों मानेगा, यहां तो एक ही है, ऐसे में मेरी बेटी और उसके बच्चे को आधी जैदात तो मिलनी ही चाहिए, अमारा बेटा मर गया, यही दुख नहीं सहे पारे, मैं तडप रहा हूँ और आप, यहां जायदात की बात कर रहे हैं, इसे अलग करना चाहते हैं आप, जिसको जन्म दिया उसको अलग करें, बाल पोस कर बड़ा किया, उसे अलग करें, जो जिन्दगी उसने बिताई उसे भी अलग करें, क्या बोल रहे हैं किसे अलग करने की बात कर रहे हैं आप, अभी तो बच्चे छोटे हैं, उनकी पड़ाई की उम्र है, जब वो बड़े हो जाएंगे, समझदार हो जाएंगे, तब करेंगे ना बटवारा, अभी से अलग क्यों करना है उन्हें, मुझे अभी से इस परिवार को अलग नहीं क करना है, समझ गया राओ, कबटी खेलना और उसके लिए मरना आपके लिए गल्व की बात होगी, पर मेरे लिए ऐसा नहीं है, जू सो राता उस उठाकर, कबटी खेलने के लिए भेजने वाले आपई हैं, और सिर्फा आपके लिए, मुझे भी कानून पता है, मुझे मेरा ह जैदात का बटवारा कर दो, जैदात का बटवारे के लिए कहा जनम गो कहा कर बात कर रहे है भावी, क्या कहा अब तू क्या कर बात करोगे मुझसे, अरे नहीं, रुको, हाथ उठाओगे, मेरा पती नहीं रहा तो ऐसा करोगे मेरे साथ, मेरा बेटा छोटा है इसलिए आप अगर यह बड़ा होता रहे, तो आपके हाथ तोड़कर रख देता, समझेया। मारने के लिए अपने बेटे को तैयार करके रखा है, अब यह और क्या बजा है, अब हम लोग जीए या मरें। आज के बाद इस घर के दर्वाजे तुम्हारे लिए बन तुम्हारा जो हिस्सा बनता है लेकर जाओ। काग्जात तैयार करो, अभी दस्तखत करूगी। तुम्हारे दादा को तुमसे कोई प्यार व्यार नहीं है, तुमसे प्यार की बात ही करके जायदात का बटवारा करना चाहते हैं। और उनके दिल में हम लोगों के लिए कुछ भी नहीं है। अगर वो कबड़ी खेलने बुलाए तो कभी मज जाना। तुम्हारा कोई दूसरा परिवार नहीं है। तुम्हारे लिए मैं हूँ, और मेरे लिए तुम हो। समझ गए ना। कबड़ी, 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 कबड बेटे को मार दिया ऐसा बहु कहती है बुझे भी मार दोगे ऐसा पोता कह रहा है मैंने अपनी छूटी उम्र में अंजाने में जो भी किया उससे मेरे दादाजी को चूट पहुंची उस सक्म को ठीक नहीं किया जा सकता मेरे दादाजी को जायदाद में कोई दिल्चसपी नहीं और जब मुझे इस बारे में पता चला तो मैं उनसे मिलने के लिए गया लेकिन उपने मुझे स्विकार नहीं किया, और भर से निकाल दिया. मान्ता हूं कि दोनों घर के बीच हालाथ ठीक नहीं है. लेकिन एक दिन दोनों परिवार एक हो जाएंगे. इस जमीन पर दोनों साथ मिलकर खेती करेंगे. उस दिन मेरे दादा जी कहेंगे, ए चिनना दुरे, हल लगाना, चल ट्रैक्टर स्टार्ट कर, जब तक वो दिन नहीं आ जाता, तब तक मैं इस जमीन पर खेती बाड़ी नहीं करूँगा, इस जमीन पर खेती बाड़ी करेंगे ना, तो लाग हो रुपे कमा सकते हैं, इसे ऐसे ही सूखा जोड़ कर कमिशन के पान की ट्रेडिंग करने की सोच रहे हो, तो ऐसा ही क्यों नहीं कर लेते, भाया मुझे यहां से कालियार मंदर जाना है, वहां की बस कितने बज़ आएगी, इस गाउं से बस की तीन ट्रिप चलती है, अगली बस चार बज़े आएगी, उससे पहले वहां के लिए कोई पता है, तुम्हें देखने के बाद मैं खुब को जूट बोलने से पता नहीं रूकी नहीं पाया, आखिर कौन सी बड़ी गलती कर दिया मैंने, तुम्हें देखने के लिए जब मैं बस से नीचे उत्रा तो एक लाग के पान मैं उस बस में भूल गया, हमेशा डांटती रह पतारी जी के घर पर पहुच गए हम, क्या बात है, यहां कोई दिखाई नहीं दे रहा है, पतारी, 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 वहां भीग रही हो, थोड़ी पास में आकर खड़ी हो जाओ ना, पतार, मैं रास्ते में तुम्हें कुछ बताना चाहता था, दरसल कल रात को मैंने एक सपना देखा, तुम्हारी और मेरी मंदिर में शादी हो रही है, शादी होने के बाद हम बहुत ही खुश थे और कार मे कहीं जा रहे थे, तभी अचानक बीच में गाड़ी आती है, और हमारे साथ एकसिडेंट हो जाता है, और मैं, तुम जैसे लड़के से शादी करूँगी तो, एकसिडेंट नहीं होगा, तो और क्या होगा, उतारी के घर तुम मुझे ले जाओगे, भोलो हाई, या ना, ठी एक दिन का बड़ी खेलते वे मर गए थे, उनकी मौत की बज़ा मेरे पापा ही है, आज उनकी पुन्यत हिती है, कई बार मैंने उनके घर जाने की सोची, लेकिन मो नहीं हुआ, कैसे भी करके, आज मुझे उनके घर जाना ही होगा, समझ गए ना, एक मिनिट रुको, तुम जिनकी बात कर रहे हो न, वो मेरे पापा है, पापा, हे, एक मिनिट रुको तो जरा, तुम्हारे पापा नहीं रहे, ये सब तुम्हें पता है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ तुम्हें पता है, उस दिन पापा जब घर आए, तो उन्होंने घर से बाहर जाना ही छोड़ उन्होंने मा या मुझसे किसी से बात नहीं की, खाना भी छोड़ दिया, यहां तक कि पानी भी नहीं पी रहे थे, पागलों की तरह वो इधर दर घूमे जा रहे थे, एक मौत की वजह से वो बहुत तकलीफ में थे, महीने भर के अंदर तो वो भी गुजर गए थे, तुम्हे तुम्हें पता है क्या, तुम्हें कैसे पता होगा? का ने रहे थे? चोटे पापा क्या हुआ है तुमारा हम लोगों का परिवार सडक पर आ गया यही देखने के लिए तेरी माने यहां भेजाए ना अर नहीं तुफान आया है न तुम्हें खेद देखने आया था अले एक जादात के दस लोग हगदार हैं लेकिन फिर भी यह हमारी है यह हम लो है तुझे तो पता है ना तुफान आने से पूरी फसल खराब हो गई है पान के पत्तों को आंधी तुफान से बचाना सबसे बड़ा काम होता है तु समझ रहा है ना यह ले पूरे 50,000 रुपह है भाईया अगर घर में पता चला तो लफड़ा हो जाएगा भाईया मत दो भ पागल है क्या पान के पत्ते खराब हो जाएंगे घर पर बोलना किसी दोस ने दिया है अब भावरे दादाजी ये लो करनी और कत्नी में फर्क नहीं होना चाहिए अगर तुमने पैसों का लेंदेन किया तो तुम्हें भी अलग कर दूँगा हेलो गुड मॉनिंग बेटा मैं तमिल तलाइवा से भासकर बोल रहा हूं तुम्हारे लिए गुड न्यूज है यार सिलेक्टेड इन तमिल तलाइवा थैंक्यू सो मच सर थैंक्यू सर लेकिन एक ज़रूरी बात है तुम्हें कंपल्सरीली मैट पर ही प्रैक्टिस करनी हो तभी तुम्हें मैच खेलने में आसानी होगी तुम्हें कभी भी कॉल आ सकता है रेडी रहना ठीक है थैंक्यू सो मच सर बैट लेनी है तो तीन लाख रुपए तो लग ही जाएंगे क्या कावरिंग है क्या ऐसा लग रहा है अपने पान की खेती तुफान की चपेट में आ चुकी है क्या है बेटा कुछ नहीं पापा चलिया यह ले जाकर अपने छोटे पापा को दे दे पूरे दस दिन भी गले में पहने नहीं देते हो पापा ने आपको देने क्लिक आए बेटा गैनों को गिरवी मत रखना नहीं तो सारी महनत प्याज भरने में चलि जाएगी बेची दो हलो हलो वो लोग जीतने के बाद पहले के समाने में साइकल और अब बाइक लेकर 200-300 लोग पूरे गाउं की गलियों में चक्कर लगाते हैं गाउं में कोई मर्द है क्या ऐसा पूछ कर बेज़ित करते हैं वो सब का मजाक उड़ाते हैं अगर यह लोग ऐसा करेंगे तो किसे अच् क्यों जीत पाएंगे ना समी सामने देखो इस बार यही कोच विपक्षी टिंबो ट्रेनिंग दे रहे हैं हर साल की तरह इस साल भी तुम लोग जीत जाओगे क्या भाई कोई भी कोच आ जाने दो पूरे तंजोया डिस्ट्रिक में हम लोग ही जीत के जंडे गालेंगे और तुम क्या ये अर्से कुलम का खौफ जिखा रहे हो आर्से कुलम को ऐसी मार मारेंगे कि चारो तरफ धूल मिट्टी उडएगी चलो यहां से चलो चलो एए सुनना चाहिए यार भासकर सर ने फोन किया था प्रो कबड़ी के लिए मैं सेलेक्ट हो गया हूं लेकिन बात यह है कि मैट पर ट्रेणिंग करना कंपल सरी है और हमारी हालत ऐसी है कि मैट के लिए पैसे नहीं मांग सकता और मैट के बिना सेलेक्ट हो भी गया तो यह बताने का कोई फायदा नहीं होगा क्या तो मेरी हिल्प कर सकते हो कम से कम एक लाख रुपए तो लगेंगे यार आज ही फसल की लोडिंग के लिए सेटल किया था मैं काम करता हूँ एक जान पैजान के आदमी के पास से ब्याज पे कुछ पैसे लेने की खुशिश करता हूँ तुम्हें चलेगा ना ब्याज पे ठीक है जब तक तुम्हारे पास पैसे नहीं आते मैं व्याज भर दूँग ठीक है ना लेकिन भाई इन पैसों का मैटर आपने बीच में रहना चाहिए ठीक है यार बिल्कुल हमारे भी बीच रहेगा तामिलते लिए प्रोकाबड़नी में सेलेक्ट हो गया हुदाथ जी जीते रहो बेठा जीते रहो बगवान से प्रात्ना करता हूं मेरा बच्चा वेज़े ही हुदा पर इसके लिए पैसे कहां से दादा जी वो भासकर तमिलते लईवा में कोच है ना उन्होंने खुद भेज़े हैं ठीक है बेंटा डीधी मेरे भी एक ठीक ले लो ना आप मेरा ये सत दुब हुआ पतारी आओ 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 तो ने-ने आओ आओ अरे ऐसे मना मत करो कितने महान आदमी हो तुमा इन सालों में कितने लोगों को काबिल बनाया कितनों की सरकारी नौकरी लग गई यह कोई छोटी बात है क्या हाँ मामा माने कहा कि आप सिर्फ टीवी में कबड़ी खेलोगे हाँ बेटा मामा को अब यहां खेलते हुए नहीं देख पाओगी पेले रंग में साथ नमबर की ड्रेस पहने हुए प्रो कबड़ी प्लेएर तुम्हारा मामा सिफ टीवी में ही दिखेगा दादा जा बटा कुछ बोलो आप क्या बोलो मैं रिकारडिंग कि ने इसा चल रहा है कोन है मेरी तो ड्राइवत कर इस तो शुषाहस्म के के ऑफिस पहुंच जाना सर सोरी सर घलत मां समझेगा कल मेरे पास के गाउं में कबड़ी का मैच है यह हमारे गाउं की इसी तरह पापा अपनी लगी लगाई गवर्मेंट जॉब को लात मारकर गाउं की तरब से कबड़ी खेलने के लिए उत्रे थे अभी देख रहे हो पूरे परिवार के साथ पानकी खेटी के भरों से बैठे हैं मेरी बात सुनों जाने का रास्ता देख बेटा यह फैसला थोड़ा मुश्किल है मैं मानता हूं अब यह गाउं के लिए आरसी कुलम के खिलाफ कबड़ी जरूरी है वैसे ही प्रो कबड़ी जाना भी जरूरी है अब इन दोनों में चुन्ना तो तुम्हें है एक बार दोस्तों से भी बात कर लेना कि अब भी बात यह कि तमिल तलईवा से बासकर सर का फोन आया था रात को ही निकल कर चन्न ही आने के लिए को समझ में यह रहा है यार यह तो अच्छी बात है यार अरे पर हमारा आरसी कुलम के खिलाफ मैच भी तो है ना समझ नहीं आ रहा है कि ऐसे मैं करू तो क्या करू ठीक है मैं जो बोल रहा हूँ वो सुनो तुम तमिल तलईवा के लिए खिलोगे न तो पूरे गाउं को फक्र होगा वैसे भी हम पहले न जाने कितने मैं चार से कुलम को हरा चुके हैं वो सब हम लोग देख लेंगे और तुम्हें जो भासकर सर ने कॉल किया था यह बात कि कॉल करता हूं ठीक है मरे बाई बदाई हो यार देखा मैंने जो कहा था वो भी बोल रहा है टिकेट लेकर मदरास जाने का रास्ता देखो है सुनना यार दादाजी का इंडिया के लिए खिलना एक सपना था वो तो पूरा नहीं हो पाया पापा के भी नसीब में नहीं था उन्हें जो मौका नहीं मिला वो तुझे मिला है मुझे तुझ पर बहुत कर्वे मेरे भाई पहुंच देख फोन करना ओके भाई यह जो मै वसे कुलम की जीत होगी खो बाटि-्या पिखाट बंदिक नो जर्णी स्वे खोरा नहीं खोरा इंदोग्छ हां बोलो भाई अपने गाउं की टीम हार गई यार चिल्लेया खेलने नहीं आया यार इसलिए टीम हार गई जल्लेया के वेज़े से टीम हार गई हमेशा हमारे परिवार की वेज़े से गाउं की टीम जीतती आई है क्या हमारे परिवार के बिना वो जीत नहीं सकते चल फून अबोन और अफिस में आकर देखा तो यह रहा है कि किसी ने भी से फोन ने कि ऐसे कैसे व सकते इसे कई बोल रहे हैं तू ने मुझे बूलाया था लेकिन यहां सब कहई रहा है कोई भी दावे चोड़ी छाती वाला मार्द बचा है क्या क्या कि गाओं की बाउंडरे पर पिशाप करके इन लोगों ने वीडियो वाट्स अपट डाला है बहुत बदनामी हो रही है यार च्या है आज पता ने इसे भी क्या हुआ ये भी ठीक से नहीं खिला इस चलाईया के बिना तुम मेरी कोई टक्निक काम ही नहीं कर पाई अगर चलाईया होता तो इसके बारे बात मत कर हाँ बोलिये आप ये क्या बोल रहे हैं अपने कॉंपलेक्स में बेजो तो जड़ा कौन था फॉन पर वो टी बी अर सोला कॉंपलेक्स में मेरा एक पहचान वाला है उसने अन्जाने में कॉंपलेक्स के सामने बाइक स्टैंड में स्सी्टिवी का फुटेज देखा उसमें अपना चले या किसी से पैसे लेता हुआ कैमरे में रिकाड़ हुआ है पैसे लिए है क्या है है एक मिनट इसे मैंने आर्से कुलम टीम में देखा ऐसा लग रहा है ला दिखा देख इसे हां यार देखो तो है आज से कुलम टीम से पैसा लेकर चले या तमिल तेलवा कैम्प के नाम से भाग गया होगा क्या चैचे ऐसा नहीं हो सकता है तू क्या बक्वास कर रहा है मुझे फूरा डाउट है बासकर साथ का नंबर फिर कहां से मिलेगा उसे ए छोड़ यार तेरे पास उसका नंबर है है जर इदर ला डाउट किलर करते हैं पीकर पे रख हलो कौन है सर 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 नमस्ते सर मैं कालियार काभिल टीम का प्रेशिडेंट ब्रम्या का पोता बात कर रहा हूं सर सर आप विजी तो नहीं है न एक छोटे से डाउट के लिए आपको कॉल किया था सर कोई बात नहीं बूलो सर वो चलेया नम का एक लड़का हमारे गाउं का है सर आज उसकी तमील तेलेवाग केंप में ज्वाइनिंग है क्या सर फिलाल तो मैं दिल्ली में हूँ कैम तो अगले मानी शुरू होगा ना अरे कैम में अभी कोई काम ही नहीं है इतनी जल्दी कॉल क्यों किया ने सर एक छ सब्सक्राइब डालो मैं सटकोपन बात कर रहा हूं अगर तुने दोनों को लडाई करने के लिए यही जगा मिली है क्या जो भी शाच है सईसाही बोलो इससे मैने मैट के लिए हिल्प मंगी थी तभी ब्याच पर पैसे देनी की बात हुई थी और इसने जिससे बोला उससे पैसे लिए मैंने बहुत श्याड़ा बन रहा है थीक है मैंने तुझे एक आदमी से पैसा लेने के लिए बोला था तो चल फिर उसका फोल लगा सच क्या है सब लोग जाल लेंगे उसे मैंने बहुत बार फोन किया उसका फोन आफ आरा है सट गोपन के कहने पर ही मैंने पैसे उधार लिया थे कि नहीं पैसे लिया था उसका वीडियो भी है और ब्याज पर पैसा नहीं दिया था बलकि कबड़ी ना खेलने के लिए पैसा दिया था यहीं बोला था यह आद्मी फोन पर अब आप ही बताईए इससे ज्यादा क्या प्रूफ चाहिए आपको अरे भाई कुछ भी हो एक बार पोतारी जी से पूछनी जी है वाट सब पर जो भी आता है वो सच नहीं होता और जो सच है वो जूटा नहीं हो जाता यह मेरा खून है कभी गलत नहीं होगा अरे वाँ कमाल की बात है मामा जी आपसे जवाब आएका मैंने कभी सोचा भी नहीं था मैं तो सोच रहा था कि अब आप अपनी चपल से चले आखो मारेंगे अगर इसकी गलती नहीं है तो गाउं वालों की गलती है क्या बतारी 40 साल से ये गाउं तेरा नाम लेकर ही कबड़ी खेल रहा है ना सिर्फ तुम्हें ही हमने गाउं में भगवान की तरह दर्जा दिया है तुमने गाउं का नहीं बलकि अपने पोते का साथ दिया मामूली पैसों की लालच में आक है ये जो गाउं की बदनामी की गई है उससे सिर्फ उसका ही सर नहीं जुका है हम सबका जुका है हम से बहुत बड़ी गलती हुई है कि हम कबड़ी में जीत के लिए हमेशा एक ही परिवार पर निर्भर रहे हैं जबकि कबड़ी पोतारी के परिवार की बपोती नहीं है जो मेहनत खरेगा जीत उसी की होगी आज के बाद पोतारी के परिवार का कोई भी वारिस कबड़ी में हिस्सा नहीं लेगा ये इनक्वारी टीम का फैसला है सिर्फ इतना ही नहीं हमारे गाओं की कबड़ी टीम का नाम पोतारी कबड़ी एस्सेशन भी नहीं रहेगा और उसका जो नाम पहले था काले आर कोविल काले गल वापस बही नाम रखा जाएगा बिल्कुल सही हुआ ये कि इतने तमाशे के बाद उस पॉतारी का पुतला इस गाम में क्यों है चलो तोड़े चलो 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 यहां से पाइज पूर्टी रहेगी ही नहीं कि नहीं को देंगे इसको कि अब आप कि अब कि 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 इस चल्लेया ने पैसे लेकर कबड़ी में हराया इस मैसेज की वज़ा से पुरे गाउं की बुरी तरीके से बदनामी हो रही है ये तमिल तलेवा भासकर को भेजते हैं सुनो तो, वो कहां खड़ा है जाकर देखो तो मैं वही तो देख रहे हूँ दीदी, वो रोड पर खड़ा है हलो भीया उस दिन तुने मुझे जो नंबर दिया था ना उसे मैंने साइबर क्राइम के विक्ट्री भाय को ट्रैक करने के लिए दे दिया था तो वो नंबर कन्या कुमारी के किसी जोटे से गाउं के दूध वाले का नंबर है उस वीडियो में जो लड़का है उसे भी मैं ढूनने की कोशिश करूँ आपको मुझ पर विश्वास है कि नहीं ए मैं तुझ पर विश्वास नहीं करूँगा तो और कौन करेगा एक बात तु ध्यान रख ये सचाए आज नहीं तो कल बाहर जरूर आएगी फिर उस दिन मैं सड़कोपन का कॉलर पकड़ूँगा अरे क्या हो गया तुम्हें सिर्फ गाउं के लिए कबड़ी नहीं खेलना है ए तुझे इंडिया के लिए प्रो कबड़ी खेलना है यार मैं देखता हूँ तुझे कौन रोकता है अभी तु जाकर आराम से सूर्चा मेरे भाई अरे बेटा तुने ब्याज पर पैसे लिये थी ये बात मुझे से क्यूं छुपाई तो चार लाग का इंतजाम मैं तुझे करके देता इतनी बत्तर हालत नहीं है मेरी ठीक है जो हो गया सो हो गया अब स्यादा परेशान मत हो ना जाओ कुछ खालो तीदी वो धग्या कहकर सोने जा रहा है जब तक सोना है उसको सोने दिजी मैं उसे बाद में जगा कर खाना खिला दूंगी हां पेटा मैं भासकर बोल रहा हूं पहला कदम ही गलत लग रहा है तुम्हारे बारे में बहुत अफ़ाएं उड़ रही है एक अच्छा प्लेयर होना बेहत जरूरी है लेकिन उससे ज्यादा इमानदार और बेदाग होना ज्यादा जरूरी है मुझे ऐसा लगता है कि प्रो कबड़ी अब तो अपने दिमाग से निकाली दे जल्ड याँ मैं इसके सिराने ही सुई नी पुचे कैसे ने पता चला अस बागवार दे भी मुचे में जेगा याँ कि यह क्या हो गया है तो अटके बैटे का और कि चिता में आग लगानी चाहिए थी लेकिन आपको यूस की चिता में आग लगानी पड़ेगी अश्या था रूचा अश्या इससे चले जायदाद जायदाद बोलके सब कुछ लेका किया पूरा परिवार रोड पर आ गया है मैं नहीं बताना था यह सोचकर मेरा बेटा कर्ज के बोज़ में दब कर मर काया तो निकल यहां से निकल यहां से बस मुझे एक बार उसका चैरा देखिया है तोड़ के रिष्टा चला कहां रे दिलों का ये नाता तोड़ गया रे सदा के लिए मुह मोड के कहां है तू चला रोता चोड के पैसों की जरुरत थी इसलि में इस काम के लिए रेडी हुआ वो मर जायागा ये मैंने कभी नहीं सोचा था एक तरफ चलाईया के भाई मुझे ढूंड रहा है पूरे गाव में बदनाम हो गया हूं पता नहीं मैं कहां जाओं और आप मेरे बीवी बच्चों को मारने की धम अपने गाउं सुगाट वर्यमत बंदी में होने वाला है उसके उपलक्ष में ठीक पाच बज़े शाम को ठीक पाच बज़े पंचायत होने वाली है इसके आप सभी लोग उस मीटिंग में शामिल होकर मुझह उस मीटिंग में जाना है भी तरह अलग कर दिया है ना भी मीटिंग में जाकर क्या करेंगे भी वालों ने अलग किया है उस भगवाने तो नहीं पहले जो फैसला लिया गया था उसके हिसाब से हर एक परिवार से 1,000 चंदा लेकिन एक परिवार से नहीं लेंगे हम क्योंकि इस गाओं से विश्वास घात करने वाले परिवार से चंदा लेखर मेला चलाने की नौबत नहीं है इस गाओं की हमेशा की तरह सुटगाटु मर्यमन की पालकी की दोपहर में पूजा होगी और शाम को शादी शुदा लोगों में कबड़ी की प्रतियों किता होगी ठीक है ना किस से पूछ कर आपने ये वैसला लिया हमारे परिवार से पूछना चाहिए क्योंकि उस मंदिर की स्थापना करने वाला हमारा परिवार ही है और आज से नहीं हमारे दादा पर दादा के समय से पालकी को कंदा देना और कलश को तोड़ने के बाद ही लोग प्रात्ता करते आये हैं आप सब कुछ बदल सकते हो लेक और कैसे प्रचुझता करें पीचे लिए आसी यह करते निन चामीर करने पूझा भीfront तो इक अमकर शादिशन लोगों को या फिर जो उनको मैदान में उतार कर जो कोतारी परिवार की रिवास की बाद कर रहे हैं उनको वहीं मटका तोड़ने देखे जा रहा एक परिवार से चन्दा नहीं लेना है उस परिवार को विश्वास कहते हो साबित करने के लिए मेरा भाई भी जिन्दा नहीं है और हाँ ये उत्तारी परिवार के लिए मटका फोड़ने की प्रतियोगी तरह खरा है न और इसकी बात सुनकर पुरा गाउं हस रहा है मेरे दादाजी इस गाउं के लिए 40 साल कबड़ी खेले मेरे पापा दस साल खेले और मेरा भाई पांत साल हमने गलत कर दिया क्या अगर हमारी कोई गलती है तो बताईया न उस दिन पंचायत में आप लोगों ने क्या कहा वो तारी परिवार आज के बाद कबड़ी नहीं खेलेगा लेकिन आज मैं गर्व के साथ कहता हूं आने वाले मंदिर के मेले में प्रतियोगिता शादिशुदा और कुवारों के बीच नहीं होगी तुम लोगों ने हमें कबड़ी खेलने से मना किया है न गाउं के लड़के एक तरफ और हमारा परिवार एक तरफ पूरे गाउं के है तू पहले ये बता के किस परिवार का है तू एक मिनिट वो तारी वो तारी का बेटा कनहिया कनहिया का बेटा चिन्ना दु रही ये मेरा पूता ही है चालिस साल से इस गाउं के लिए भाग तोड़ करके कबड़ी खेल कर इस गाउं का नाम रोशन किया है मैंने और उसी वजह से अपना परिवार तक हो चुका हूँ मैं और ऐसे परिवार के लिए मटका तोड़ने की प्रतियोगिता मैं पहले ही एक मटका तोड़ चुका हूँ अपने पोते के नाम का तुम्हीं लोगों ने हमेला किया है ताकि हमारे परिवार से कोई कबड़ी ना खेल पाए इसलिए लेकिन ये सतर साल का पोतारी कबड़ी खेलने के लिए मैदान में उतरेगा मेरे परिवार के लिए पेटे के लिए पोते के लिए इस पूरे गाउं के खिलाफ मैं खेलूंगा क्या भाई एक परिवार पूरे गाउं के खिलाफ कबड़ी खेलेगा ये लोग अच्छी तरह दे फस गएं ये लोग बहुत बुरा मार खाकर जाएंगे वतारी सरा पलट के देख तुमने जिसे पोता कहाना अगले मिनट तेरा बड़ा बेटा चला गया यहां से परिवार के साथ खेलोगे परिवार के साथ खेलोगे बोल रहे हो किस परिवार की बात कर रहे हो ये देखो इसे साथ में लेकर कबड़ी खेलोगे क्या उधर एक और घर जमाई है उसके साथ खेलोगे क्या बताईए ये देखो बेटा उसे साथ लेकर कबड़ी खेलो तू पॉली-ट्रेगनिक कर रहा है न आता है आएफिको चोड़ो याथ आपके पास जो मंध-बुद्धी खड़ा उसे खेल दाता है क्या ये मंद्ध बुद्धी है या धारदार चाकू ये मंदिर के मेले में पता चल जाएगा ये कबड़ी मेरे भाई की मौत के इंसाफ के लिए खेली जाएगी जब से जलेया का जन्म हुआ है मंदिर की बाल की सिर्फ हमने उठाई है और जब उसकी मौत हुई तो उसका अंतिम संसकार भी वहीं पर हुआ इसलिए ये कबड़ी भी उस दिन मंदिर के साम नहीं होगी ताकि ये मंदिर का भगवान भी उस कबड़ी को देख सके अगर हम लोग उस दिन हार गए तो हम मान लेंगे कि हमारे भाई ने पाप किया था और उसकी सजा हमें भगवान दे रहा है और उस दिन हमारा परिवार या आखरी कबड़ी खेलेगा लेकिन अगर हम उस दिन जीत गए तो इसे भगवान का फैसला समझ कर हम ये मान लेंगे कि मेरे भाई ने कोई गलती नहीं की और हम जीत कर रहेंगे ये देखो आ गया सुनो उसको घर के अंदर लाकर घर के बीचो बीच बिठाकर केले के पत्ते में खाना खिलाओ किसी भी तरह से इस घर में घुसने का प्लैन बनाया है इसने मौका मिल गया और ये आकर खड़ा हो गया बड़े पापा इस परिवार के साथ मुझे जुड़ना है ये बात बलकुल सच है लेकिन कल मैंने ये सब सोच कर नहीं बोला था बदनाम होकर मरने वाला मेरा भाई है और सब के सामने बदनाम हो रहे थे मेरे दादा जी इसलिए मैंने ये सब बोला था अगर आपको ये सब गलत लग राये तो कोई बात नहीं, मैं इसे बदल नहीं पाऊंगा लेकिन मैं एक बात कहूंगा, अगर आप लोगोंने मुझे नहीं बुलाये तो मैं इस घर के अंदर कदम भी नहीं रखोंगा और नहीं इस घर का पानी पियूँगा लेकिन बदनाम होकर मेरा भाई मरा है, उसके नाम पर में एक कमिटी बनाऊंगा जिसमें पूरा परिवार मिलकर कबड़ी खेलेगा और जीतने पर ही मेरे भाई की आत्मा को शांती मिलेगी आप और मैं अलग है और मुझे अलग ही रहने दीजिए लेकिन गाउंवानों के सामने हम एक परिवार की तरह रहना होगा उसमें क्या गलत बोला, जब पूरा गाउं वहां बेईज़त ही कर रहा था, तब किसी का खून नहीं खौला क्या बात है, अचानक दादा जी को अपने पोते के लिए प्यार उमड़ रहा है सुनिये वहिया, आप तो सब कुछ खतम हो गया है, अब क्यों पुरानी बातों को पकड़कर बैठे हो देखो, सब लोग ध्यान से सुनलो, सब अपने अपने कौन से मतलब रखो अगर किसी ने मेरे खिलाब सूचा तो मैं इनसान ही नहीं रहूँगा, एवान बन सकता हूँ मैं पड़ो सुनना भाई, गाव वाले मुझे तेरे साथ बात करने से मना कर रहे हैं वो लोग तो कह रहे हैं कि मैं तेरे घर की तरफ भी ना चाहूँ तो मैंने भी उनसे एक सवाल पूछी लिया, मैंने पूछा, अब तक तुम लोगों को लग रहा था कि मैं तुम्हारे गाव में बस काम करने आया हूँ और अब आप लोगों ने मुझे अपना गावाला बना लिया प्रेसिडंट जी आपने बास सुनिये क्या, कल त्रिवियार में जो पुतारी परिवार का लड़का मरा है ना, उसके लिए वो चिंदा दुरई अकेला बैटकर क्रिया करम कर रहा था, ऐसा हमने सुना है यार तु भी ना, उनका परिवार जब तक एक जूठ होगा, मंदिर का मेला ही खत्म हो जाएगा यारे, पान का धंदा छोड़कर कबड़ी खेलेगा अब तु भी अरे, मेरे भाई तु लंगड क्यों रहा है, क्या हुआ ओ, तु ने लाइन बनाना सीख लिया, लाइन बनाना तो ठीक है, लेकिन अब मैं गाना गाते हुए आउंगा, तब तु ग्या करेगा, यहां से भागेगा क्या, देखते हैं कौन भागता है, तू आजा, इसा क्या, रोक मैं आया, ऑजा, बोल, बॉल, यहां जाओ, मैं अकैल, इसलीह मुझे अलग कर दें, यहां यहां हं जाए न, क्यों ताक्यिवार वाले, मुझे भी अलग करदे मैं नहीं आसकता, क्यों जीशाजी हुध, ढर्क है क्या, जाओ, जाओ। और दम कि Andra के साथ कभड्डी कें कर favor i कभडि कभडि at शरी शरी के और इसथा के मार सिर्फ सब्च्री कोई नहीं तू भी आजा तुझे भी मारूंगा ना तुम मेरे बेत किसे महारागा अच्छे आभी बताता हूं तने मर दखना मुझे करिक्षे月 पूरा परिवार आएगा ना तू भी हरा नहीं पाएगा सिर्फ तुझे नहीं तेरे पूरे परिवार को मारूंगा तू किसके सामने खड़ा होकर क्या बोल रहा है हां वो तारी से भी बड़ा खिलारी है क्या तू है कुपड़दी कबड़दी... कबड़दी... कबड़ी, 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 कबड़ी... मैं अपने बेटे को खोकर जिन्दा लाश बन गई हूँ, और आप ये कैसे जित पकड़ कर बैटे हैं, क्या उसको जिन्दा वापस लाने वाले हैं, कम से कम अमरे बेटे की हिजट तो बचाई है, बड़े पापा, बिना किसी गलती के चल्लाया भाहिया मर गए न, चिन्ना द क्या है हम आपस में कबड़ी खेल कर सीख गए ऐसा नहीं है हमें दूसरे गाउं में जाकर वहां खेलना होगा ताकि हमें अपनी ताकत और कमजोरी का पता चल सके आज रात को दूसरे गाउं में जाकर हम खेलने वाले हैं मा, तुम यहाँ पर क्यों आई हो, तुम जाओ यहाँ से, चलो, चलो, हम यहाँ से चलते हैं, ना? मैंने कंभटी में इह अपने पटी को खोया है मेरे बेटे का समय भी सही नहीं चरा मैं कुछ भी बोलती हूं वह सुनता ही नहीं है मैं बस इतना कहोंगी मेरे बेटे को छोड़ दो मैं आपके आगे हाथ चोड़ती हूँ मा मेरी बात सुनिया आप चलिए मेरी साथ में आपको सब बता है उस दिन तुमने बूला था मेरा बेटा मेरी वजह से मरा है वो शब्द आज भी मुझे तीर की तरह चुपते है तुम बेशक अपने बेटे को ले जा सकती हो मां अगर मौत आनी है तो कबड़ी में नहीं आएगी क्या यह क्या क्या रहा है बिटा पूरे गाउं के साथ मैंने ललका रहा है बद्नामी के साथ सौन साल चीने से अच्छा है एक दिन इस्जत के साथ मर जाओं के साथ दो कि आरा है क्या रहा है थे जूत अपन आपर एप कहा जा रहा है नहीं बटा ओं यह पेटा बेटा आपर 예 कल? है क्या अपस क्या गई बच्च्छा क्षै मेरे के सुक्षिए उब्रों पेड़ी का वेय जोक्षै क्युद्धिद्धिश्वा चुवज़ पानी में पूदो, देखो, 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 तेरे लिए मैं और मेरे लिए तू ऐसा कहती थी मैं बिटा, लेकिन अगर तुझे कुछ वा, तेरे लिए पूरा परिवार कड़ा है, फिरे बच्चे देगी, तू अपने परिवार के साथ जा, खेल, उनकी साथ के सब को हरा कर दिखा बेटा, ए, मैंने एंट्री फीज भर दी है, का हैं सब लोग, वो सब लोग श्कूल के पास में है, स्कूल के पास ज़िए चल ठीक हम भी वही चलती है, भूख लगी है इस वक्त कहा हो जाएंगे या, सारी दुखा ने बंद हो गी है, जल जल ते है बूख लगी है, बूख तो और हम उससे ये बोलेंगे, कि हम बहुत बड़े कबड़ी प्लेयर हैं, और आपके गाव में कबड़ी खेलने आये हैं, हमें पीनी के लिए पानी चाहिए था, और जैसे ही वो पानी लेकर बहार आये ना, तु जोर से बोलना, कि भाया, मुझे बहुत भूख लगी है, समझा और वो बोलेंगे, अरे बापरी, बीटे चलो अंदर आकर खाना खालो, फिर आम अंदर जाएंगे और भार पीट खाना खाकर वहां से निकलेंगे, ठीक है, सुपब आइडिया है भाया, ये वाला गर, बहाँ जाना बिकार है, कोई फाइदा ने, बहाँ आपने कहा थाना, जाना खातेपिते परिवार का घर होना चाहिए, मचली का सालत, चल यहीं चलते हैं, आजा, हेलो, हेलो, मा, मा, कौन है आप, नमस्ते बेंजी, हम लोग बहुत बड़े कबड़ी के प्लेयर हैं, आपके गाव में कबड़ी खिलने आएं और हम, हम थोड़ा पानी ढून रहे बहुत जोर की भूख लगी है, अरे भूख लगी है, छोटी बच्चे को भूख बहुत लगती है, अरे अरे मचली का सालन बनाया था, लेकिन चावल में पानी डाल गिया, उससे नी चोड़ कर दे दूं क्या सालन के साथ, ठीक, मेरी बेटी भी कबड़ी प्लेयर है, बेट लड़की है, तो मैं उसे सारी टेकनीक, डिफेंस की सारी टेकनीक सिखा सकता हूं, जिससे वो अपनी आत्मरक्षा कर सकती, अगर है तो बुलाइए ना, वो मैच देखने जा रही है, उसके लिए रेडी हो रही है, पवीत्रा, हमारे घर पे बहुत बड़े कबड़ी प्ले है, कहाना बहुत हो गया, अच्छी तरह से खाकर जाये कोच, यह क्या गंदी आदते पाल रखी है, इसलिए तुम्हारा पीछा करते आया हूं, अंचान घर में जाकर खाना खाते हो, कबड़ी खेलने से पहले यह कितनी बार समझाया है, पून में अंदर ही भूल गया, लेक इस फोटो में जो है, वो ही है मेरे पापा मैं कई सालों से कबड़ी देखता हूं, लेकिन मैंने आज तक ऐसी टीम नहीं देखी है, जिसमें एक गुजुर्ख है, एक साथवी, आठवी में पढ़ने वाला बच्चा है, यह एक ऐसी टीम है आप स्विन, चले आप मेमरेल कोईटी तीम, कावियार गोविल, च्वाइस राइच आउट आउट चालिस सेकंड भी ने खेला और आउट कैसे दे सकते हैं इस बुड़ापे में अगर रूस नहीं पता है तो हमारी जान क्यों खा रहे हो तुम लोग तुन्हें अम्पार पे हाथ कैसे उठाया, तेरी इतनी हिम्मत यह अधिए रूस आउट यह क्या कर रहा है बेटा अधिए रूस नहीं पता यह जाओ 40 seconds अभी नहीं है, recently अभी 30 seconds ही है अरे रे, इस बुढ़े को तो कबड़ी रूल्स भी नहीं पता अब ये कब रूल्स सीखेगा और कब हमें सिखाएगा और वो सब रूल्स सीख कर कब हम गाउवालों से खेल कर उनसे जीतेंगे, क्या पता दादा, आप इस उम्र में क्यों कबड़ी खेल रहे हैं, वो भी परिवार के साथ वो तारी से बढ़कर यहां कोई कबड़ी नहीं सिखा सकता है लेकिन आज के जो कबड़ी के रूल्स हैं, अपडेट करने के लिए मैं भी आपके परिवार से जुड़ सकती हूँ, क्या इस परिवार के लिए हमारा फर्स पुरा करना बागी है, तुम चाहो बेटी ऐसा नहीं है दाल जी, आपके समय में तीन जन, दो जन, एक जन, राइडर को पकड़ोगे, तो एक ही पॉइंट देते हैं, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, टू पॉइंट्स देते हैं, यही है सूपर टेकल ठेक है बेटा, ठेक है मुस्कुराई, मुस्कुराई, जिन्दगे मुस्कुराई जरा उधर देखो, कैसे दोड़ रहे हैं, जैसे पैर में गुबर लगा हूँ उनके यह चिन्ना दुरही है ना, चेलिया की मौत पर बहुत बड़ी-बड़ी बाते कर रहा था अभी उसको ऐसे ही छोड़ दिया, बोला तो क्या कह रहा है पता है, कबड़ी खेलने पर ध्यान दो और वो सब बाते छोड़ो, ऐसा लोग बूल रहे है, भहया जो बूल रहे है, वह हमारे परिवार के अंदर घुसकर कुछ ना कुछ करने की सोच रहा है, उसके दिल में हमारे परिवार के लिए कोई प्यार वयार नहीं है उसको तो उस लड़की पवीत्रा के साथ गाउं गुमने के लिए समय कम पड़ रहा है उसे अंदर ही मार देते जावर्मेंट ऑफिस है ना इसलिए छोड़ दिया क्या बात है आप अपने जमीन को ऐसे चोड़ दिया कॉंट्रेक के लिए लोग मांग रहे हैं आप देंगे क्या उसे रहने तीचिया अभी कुछ दिन वह और ऐसे रहे की आये कबड़ी प्लेयर कैसे हैं आप बैठिये जब जमीन की रजिस्ट्री करवा रहे थे तब से इसमें एक सर्वे नंबर जुड़ा हुआ है बस उसे अलग कर दिजिए लोन के लिए प्लाई करना है उसे अलग मत कीजिए सर उसे एक वज़े से तो हम सब साथ में हैं लोन क को एक साइन किया था ना वही काफी है आप इसे अलग कर दिजिए सर मैं आता हूं सर आप जा करेंगे क्या हुआ तुम ठीक हो ना कि समीन के रिजिस्ट्रेशन का मामला है मैं तु तुमारी साथ हु ना? दादा ददाजी, ग्राउंड मैंने रेडी कर दिया है, जेज़ जी और छोटे पापा नहीं आए अभी तुम दोनों को मैं समझदार समझता था रूल्स का मैं देख लूँगा, तुम घर जा सकती हो दादा मैंने कहा तुम जा सकती हो आज रात को ही एक मैच है बेटा इस लड़की को इसके घर पे छोड़ दो और सब कुछ वही पर छोड़ कराना यह क्या है यार माते ही लाद मार कर खेल शुरू करता है वह हमेशा इसा ही करता है हमेशा लाद मार कर पॉइंट वही लेता है अरे तेरी मा की आंख अरे उसी चगे पर वो बुढ़्धा मुझे खड़ा करेगा यार अकेले 21 पॉइंट हसल करने वाले सद गोपाल को मैन आउफ दा मैच खोशित करते हैं हमारे मिनिश्टर मिश्टर पुन्नु स्वामी जी सद गोपाल जी को ये घड़ी की नाम में देंगे स्लोरदार ताल्या हो जाएं दोस्तों कि तकी तर्वाकरन टीम और चॉइस रइड़ी । सर पर हात Ukraine कक्सम खा के जा रहा है परगाव इसके को ही लोग जीते हैं कुझाश आरव पर्फवाकरन टीम कमपड़ी, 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 पकड़, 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 इधर से, पकड़, बैटरमूर, वन पोईंट, रुबाकरेंटीम ओर पोईंट, रुबाकरेंट नमोजी है टीम पकड़ी, कड़ी, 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 कफड़ी, कड़ी, कद़ी, कषबी, कबड़ी, कड़ी, कबड़ी, कबड़ी 2, फोऊर पोईंट, रुबाकरेंट मेमोरील टीम अरुबाकरेंट यह लोग ऐसा खेलना है कैंका खेलकरेंट नम NO opp Hasan ивать दर्द हो रहा है बीचा दूसरे गाउं से हम हार कर आये हैं कल गाउं में होने वाला खेर जिन्दगी और मौत के बीच हमारा परिवार हार कर बेज़ती में खड़ा होने वाला है तब इस परिवार के लोगों ने जो पॉप किया है उसकी सजा मारिया मन माता ने दी है ऐसा पूरा गाउं कहेगा पिरे बेटे की मौत को तू बार बार जखम दे रहा है क्यों तू ऐसा कर रहा है इन सबकी वज़ा यही है ना इसको गहाँ वालों के सामने सभी के पैर पकड़कर माफी मांगने के लिए बोलो कि हम यह मैच खेलकर हारना नहीं चाहते हैं क्याँ तब जा यह वालों कि फूम नमर की ड्रिस पहने हुए क् प्रोव कबडड़ी प्लियर तुम्हारा इधाऊ मामा सिर्फ टीवी में ही दिखेगा थे चल्ड़ी ताधाजी ताधाजी यहीं में सल्ड़ी में चल्लिया मामा कबड़ी खेल रहे है थे प्लीवी में चल् देखते हैं ना चलिए दादाजी चलिए उठिए चले यह मामा टीवी पर कबड़ी नहीं खेलेंगे लेकिन उसकी जगह पर जो खेलने वाला है वो ज़रूर जीतेगा चल बिटा अरे यह पोतारी परिवार के लिए दूद है अरे भाई हमारे सेरलादन गनपती के बारे में नियूज आया देखो ज़रा दिखा प्रो कपटी के खिलाडियों के नीलामी में तामिल नाडू के सेरलादन इंडिया में सबसे महंगे कीमत में उनको खरीदा गया है इन्हें न्य अच्छारी डिस्क्रीक्ट काल्यार कोईल गांगे दहने वाले है ऐसा कहा जाता है एकदब मसित मेट रहे ना उसे बात कवे बहुत दिन हो गया, उसे बदाए देता हूं मेरे यार, मेरे यार, मेरे यार एए मेरे बाई कलायर कोहिल से सड़गोपन बात कर रहा हूं बोल मेरे यार कांग्रेट्स मेरे बाई कमाल कर दिया ठैक्स यार ठैक्स और यह मेटर क्या है पुरा गाउं एक तरफ और पोतारी परिवार एक तरफ सुना है ऐसा चैलेंज किया है आ यार उन्होंने हमारे गाउं को दोका दिया था ना उसका इनाम तो उन्हें मिलने ही चाहिए था देख मेले के दिन जो मैच होने वाला है ना उसमें साथवा किलाड़ी उतर कर मैं भी केलूंगा यार मैं सर्फ इसके लिए थोड़ी आ रहा हूं मैं तो हमेशा समेले में आता ही हूं ना मंदिर के साथ उनके परिवार को भी एक कुम्बभी शेक कर देते हैं हाँ कर देते हैं साहब आपने कुछ सुना क्या क्या बात है काहो वो वेलू का बेटा शेर नादन है ना उसको मंबई टीम ने निलामी में पांच करोड में खरीदा है ये तो अच्छी बात है ना अरे क्या अच्छी बात है इस मेले में होने वाली कबड़ी परतियोगिता में गाँवाले की तरफ से उसको आपके खिलने के लिए बुला रहे है इतना बड़ा प्लेयर है क्या वो अरे तुम क्या बात कर रहे है उसने जो मैच खिला है वाटसअप में दिखा रहे है एक मैच में उसने एक खिलाड़ी को इतनी जोर से लात मारा कि पता नहीं खिलाड़ी जिन्दा है कि नहीं उनकी टीम में कितना खतरनाक खिलाड़ी है अब यह जो आएगा इसको कौन संभालेगा क्या पता कुतारी जी के खिलाफ सीना तान के खड़ा हो गया देखिए इससे बुरे दिन क्या हैंगे अब हुँ वोलो अभी मैंने क्वीडियो क्लिप भेजी है देखो और अभी चेक कर रही हूं मैं तुमिसे देखो मैं और भेज़ती हुँ हुँ यह देखिए बहुत बड़िया खेल दिखाते हुए इन्होंने एक और पॉइंट हासिल किया है उनको एक भी पॉइंट दिये बिना हम जीतेंगे मामा अरे तुम दो खेल में जीत जाओगे लेकिन इतना काफी नहीं है मेरे लिए लेकिन इस गाओं को धोखा देने वाले उस परिवार का जो सही जवाब होगा वो है एक बहुत याद रखना इस बात का सुनिये पाप पाप पा कि यह सब क्या है यह पैसे बारिश में अकेले क्यों खड़े हुए पापा आप यहां इतनी रात में क्या कर रहे हो मैं सो रहा था मेरे पोते चलाया ने आकर मुझे जगाया और वही वही मुझे यहां लेकर आया कल होने वाली तत्योगिता में अगर हम हार गए तो मैं भी मैं भी जिन्दा नहीं रहूंगा चलाया के पास चलाया नहीं मरने देंगे नहीं जोलूंगा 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 नहीं जोलू आज से हमारी टीम के कैप्टन तुम हो अपने इज़द बचाने की काबिलियत और हैसियत तुम में है तो सारे फैसले अब तुम ही लोगे कालियार कोहिल कालेगल टीम तालियों की गडगड़ा हद के साथ एंट्री कर रही है की के मौइण दो से एंटा थो एंट्री। हवड़स्विन चलेया मेमरील कमधी राइड रादे, डादे, त피र्स्की कोई नोर्ट राली है। कौबड़े, कौबड़े... कबड़ी, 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 कबड़ कबढडि का शेर सेंधंद का राय ढेको कबढडि कबढडि कबड़ी, कबड़ी, कबड़ी... कबड़ी, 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 कबड़ तो मरी आमन्देवी हमारा साथ देगी सुपर मेरे यार आप अपने परिवार के साथ खेलेंगे ऐसा इन्होंने चैलेंज किया है तुम इन्हीं के परिवार की हो गया अभी इसी वक्त मुझसे शादी करोगे क्या है मसाग कर रही हो क्या बागलों की तरह बातें मत कराओ जाओ यहां से बोलो मुझसे शादी करोगे क्या दादा आप मुझसे नाराज हो यह मुझे अच्छी तरह पता है मुझे इस परिवार के लिए एक फर्स पूरा करना है दादा मुझे खेलने का मौगा दीजे ना दादा प्लीज दादा मैंच खतम होते ही मैं मंगल सूतर उतार कर चली जाओंगी दादा अंच रख प्लीज दादार उतल दादा प्लीजे लोगा च़ोगा यह मुझे वह मुझे ओटे टाकर फ्ली कर देदेते हैं मुझे लोगा अब क्या तुम्हारी टीम से लड़किया भी खेलेंगे अब क्या तुम्हारी टीम से लड़किया भी खेलेंगी बेटिभविट्रा तो म dispomatis को है उंगें मैं खेला तुम्हारी हो बेटि आव खेलो तुम्हारी खेला को Kabaddi , Kabaddi , Kabaddi , Kabaddi One point. Jelleya Memorial Committee Kabaddi , Kabaddi , Kabaddi , Kabaddi कबड़ी, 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 कबड़ करगपरण्टी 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 एए नदाजी दादा जल्दी कोई फान ही लेकर आँ अब ठीक हो ना नहीं मैं ठीक हो ना पाज करो रुख पहली है यार लातन किसी से कम है क्या इस गाउं का नाम रोशन करने वाले पोतारी जी उनसे नहीं हो पाएगा उनको यही लग रहा है और तुम लोग उन है लात मार रहे हो मैदान में अभी तक फस्थाफ के खेल में हमारे गाउंगी टीम जिसे सभी जानते नमबर वन टीम कालया कोविल काल गेल 27 पोईंट इस गाउं के खिलाब खेलने वाले जैलयया मेमोरियल कमीटी जिनका तिर्फ एक ही पोईंट है कुपड़्टी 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 कबदि, कबदि… कबदि… मम्… फापुएट चल्ले मैमोरियाल की पहले एक क्वोइट और एक क्वाइट उनलोगोंगों तुमने भीर दे दिया प्वधि, कबदि, कबदि», dit जबंक, प्वधि, जबंक... जोटा बच्छाए तो इस तरह बर्ताओ करेगा क्या तुम्रुका सनो शेर लादन तुम्छा कवपपणी कवपपणी कवपणी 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 देख लूंगा ददाजी पीछे आएगे कहबोटी, कहबोटी, एक इसे दो पंत प्रहन है पुराना पुरतरी एके सिथा रहाए कबढदी, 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 कबढद कबधी, कबधी... कबधी, कबधी, कबधी... कबधी, कबधी... कबधी, कबधी... बस्टे.. ओन पॉइंट, चलाया然後 निया.. जलाया है तीम कबधी, कबधी.. कबड़ी, कबड़ी, कबड़ी कबड़ी, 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 कबड़ी यहा, कबड़ी, कबड़ी हाइपर चलेया को बड़ि सपजिग दो आज хочу को बलत काभर, काभर, चावर। ब्राइन पञा चेले, मेमारियोड्टी काभपष il що... कबादी, कबादी, कबादी… फुब मैंठर का लेटो है! कबादी.. कबादी… कुप बनिक, कुप बनिक ऐख्यूए, फॉरण के लिलक, बनिक, कुप बनिक, बनिक, कॉप दिया एटानग insya आ। पॉइडर काल्यार कोविल कालगल की जीत पक्की है लास्ट वन मिनुट करपटिक कबादी... काबादी... हाब सीरीफ कवाथेकल, टू पोईंट चल्डे, मेमरियल टीम, याप हो आती, काचा शिर मुण करें हमारी टीम के पॉइंट है 41 और चलाई या मेमोरियल टीम के है 34 पॉइंट और सिर्फ आगरी रेट बाकी है इतने पॉइंट काफी है हम लोग साथ पॉइंट आगे हैं तम लोग क्या करने वाले हो एक खिलाडी बीच लकिर के पास खड़े रहो उसे रोक कर वांटेरी उसे चुकर आउट हो जाएगा तम लोग चाहे पॉइंट से जीत जाओगे जाओ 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 एक रेड में सब कुछ हुएगा तभी जीत पक्की होगी और यह मुम्किन है कि आब कर दो झाल झाल कह बढ़ि, कह बढ़ि भान investments कह बढ़ि, कह बढ़ि, कह बढ़ि कवधी प्यिभा कोणर को चोह चू कर जा sector करें यह जंनक खरागल यह जहिसी खरागल कवधी बढ़ी, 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 बढ़ी एए, है, है! तुम लोगों ने मेरे भाई को मार डाला चले यह को पैसे देने वाला और वाटसेप पर मेसेज करने वाले लड़के को गन्नी की फैक्टरी में कनया ने देखा था उसने मुझे बताया कि जब वो कच्रा उठा रहा था तो उसे वहाँ पर एक खोपड़ी मिली थी और तभी से मुझे शक होना शुरू हो गया था DNA टेस्ट रिपोर्ट से मरने वाला वही लड़का है ये कंफर्म हो गया था तभी मैं इनका परदा फार्ष कर सकता था लेकिन फिर गाउवाले ये सूचते कि हम कबड़ी नहीं खेलना चाते इसलिए ये सब कर रहा है मेरा भाई चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था कि उसने वो पैसे ब्याज पर लिये थे लेकिन उसकी बात कोई नहीं सुन रहा था किसी ने उस पर यकीन नहीं किया था मेरे भाई की मौत की वज़े सिर्फ ये लोग नहीं है बल्कि पूरा गाउव है जिस गाउव ने हमें सजा देने का फैसला किया था उसी गाउव के लिए एक दिन इस पूरी गाउव की इज़त बचाने के लिए मेरे दादा ने कबड़ी खेली थी वो तब भी जीते और आज भी जीते मैं चाहता तो उसी दिन आप लोगों को ये बात बता सकता था लेकिन कबड़ी से मैं किसी का ध्यान नहीं भटकाना चाहता था इसलिए मने उस बात को छुपाया मुझे माफ कर दीजिएगा मुझे माफ कर देजिएगा मेरा छूटा भाई मर गया है उसके पास जाकर माफी माँ नहीं बेटा छोड़ते उसे हमें उन्हें सजा देने की जरूरत नहीं ये खुद सदा भूग देंगे चलो चिनदुरई उस तरफ कहां जा रहे हो बेटा हमारा घर इस सरफ है चलो मामा अमारे घर चलते हैं मामा चलो चलो ना मामा अपने घर चलो ना बेटा मेरा लागला बच्चा है ना चल घर चलते हैं चलो ना बेटा अपने घर चलते हैं चिनदुरई अपने घर चलते हैं हमारे लिए सब कुछ करके हमें छोड़ कर जाने की सुचना ये कहां का इंसाफ है मेरे पापा ने ये तो क्या हुआ अभी मेरे छोटे पापा है ना बड़े पापा भी तो है मेरी एक नहीं तीन माएं हैं छोटी मा बड़ी मा और दादी मा दादा दादी बुआ फूफा जी भाई बहन मेरा परिवार एक जॉइंट फैमिली है आप लोग ही बताईए आप लोगों को छोड़ कर मैं कहां जाओंगा चिनना तो रही बड़े पापा मुस्कराई मुस्कराई जिंदगे मुस्कराई